नमस्कार सीटी हॉल में आज एक नए विशे को लेकर हम चर्चा करने जा रहे हैं बुन्देलखन के परिप्रेक्ष में ये चर्चा है कि आखिरकार हम किस तरीके से इस पूरे शेत्र में टूरिज्म की संभावनाओं को देख सकते हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पूरे देश में जिन राज्यों की अपनी अपनी संस्कृती हैं उन्होंने अपनी संस्कृती या प्राक्षितिक धरोहर या इतियासिक धरोहरों के उनका विकास करके अपार संभावनाएं निर्मित की हैं और टूरिज्म में विक्सित हो रहा है लिकिन कुछ बड़े बड़े नामों की वज़े से चोटे नाम या जिने हम चोटा समझते हैं वो नाम डब कर रह जाते हैं और यही वज़े है कि हम बुंदेल खंड की अगर बात करें तो बुंदेल खंड की शेत्र में बहुत से ऐसे शेत्र हैं जिनको अगर विक्सित किया जाया तो उनमें टूरिजमी की अपार संभावनायद बन सकती हैं। आज इसी विशेपर हम चर्चा करने जा रहे हैं, एक खास पैनल हमारे साथ मौझूद है। महराजय कॉलिज के हिंदी विभाग के प्रोफिसर डॉक्टर बहादूर सिंग परमार, डीके सोनी जी जो कि सिनेमा के काफी जानकार हैं और परेटन के जानकार हैं, उनसे हम सलाम मश्विरा करेंगे और बाचीत करेंगे, हमारे साथ यूवा विद्यार्थी हैं, हर्शित सें जो कि खूजोराओं से मिलॉं करते हैं, तीनों से बाटकीत करने पर ये ऑ निचोवा नेकाली की कोशिश करेंगे wisig क़ों-कौंसे परेटन इस्थ Wakir या कौन-कौन से ऐसी जगह हैं जिनको परेटन सिथ n रूडुel 지ल के विक्सित किया सकता है, या कैसे विक्सित किया जा York अलग-अलग कितनी संभावना है इन बातों पर हम चर्चा करेंगे सबसे पहले मैं डॉक्टर वाहदू सिंग क्यों रूख करूँगा सर जैसे कि हम जानते हैं कि मदरप्रदेश और उत्रप्रदेश को मिला कर 13 जिले कुछ ऐसे एक नक्षा बनाए गया है जिसको बुंदेलखंड कहा जा रहा है उस बुंदेलखंड शेत्र को लेकर अगर हम टूरिज्मी की संभावना इतलाश हैं तो कितना मानते हैं कि ऐसे कौ नहीं है पहले जो हाइलाइटेड हैं उनके संचिप में मैं आपको बात कहूं खास तोर से अंताराश्टी स्तर पर आपका खजराओ ओर्चा गवालियर जहासी यह ऐसे स्थान है जो लगातार जहां पर देशी परटकों के साथ हैं विदेशी परटक यहां पर लगातार आते ह आपक पार्क पन्ना में जो आपका प्रणामि संपनात का मंदर है वहां ही प्यदेशी प्रवशन लगातार आबरजन होता है सम्हावना वाले बहुत सारे छेत्र हैं जिन छेत्रों को हमें उभारने क्या हो सकता है मैं चर्चा आपसे निवेदन करूं सबसे पहले कि कालेंजर एक किला है जो इतिहास का बहुत बड़ा प्राचीन है लेकिन उसको हम अभी इंटरनेशनल और नेशनल इस्तर पर प्रोजे है उसको आप कैसे डामेंड निकलता है इसको भी प्रोजेक्ट ने कर पा रहे दूसरा छोट छोटे बहुत सारे हमाएं है प्राकृतिक इस्थाल है जटा संकर है अर्जुन कुंड है भीमकुंड है जो चटर पो जिले में है इसी के तरह ठीकवर जिले में बहुत सारी इस् सेल चित्र पाया जाती है वह लगातार हमाई आदी मानों के इसके संदर में है तो हम इसको प्रोजेक्ट ने कर पा रहें इंटरनेशनल अंतराष्टी इस्तर पर इनके देखने वाले हैं इनको चाहने वाले हैं इसके माध्या से हमारे परटक आएंगे और हमको बदेशी बुंदिलखन में क्या है जिस परपेख्श में आप रायस्थान को देखें रायस्थान ने अपने संसादनों का जिस भैतर डंग से उप्योग किया है बुंदिलखन अ बहुत पीछे हम अपने हाँ के कल्चर से हम सांस्कृतिक कहते हैं हम अपना जो खान पान है हमारे जो पर दूसरा यहां पर आप देखेंगे जैसा रायस्थान में यहां नहीं हो पारा प्रयास हुआ है खास्तों से चंद्नगर का किला जो था गड़ी वो किसी इंटर्नेशनल कंप्टीन लिया क्या हुआ पता नहीं लेकिन उसका जो उपयोग होना चाहिए वह नहीं हो डंप होक अचाहिए इसी तरह से बसारी में हैं अलीपुरा में हैं कई ऐसे स्थान हैं जिन लोगों ने तुँछा जाग रुकता लाइन लेकिन फिर भी अभी ऐसे कई कि मनुमेंट्स हैं कई ऐसे गड़ी हैं किले हैं जिनको हम प्रोफेशनल द्रस्ट्री से विक्सित करके उनको हेरिटेज के साथ साथ उसमें होटल रेस्टराउं यह इस परकार का कही न कहीं को डेवलप करें तो हमारे हैं जो सुभधाय नहीं मिलती हैं इन सुभधाओं को भ अगर्ण्तिके में हलाल कर लिया जाए और उस हलाल करने के चक्कर में सारा इसके आर्थ प्यपासा के करण वो पर्टक लोटके दुवारा बुंदल ख़डने आता है उनके साथ जो चल अपरेब के साथ ख़राहों खास्तों से मिचिर्चा चर्चा में है औरचा इसमें चर् कुल कि बहुत सारे ची शेतर हैं जो व्क्सित ऐसे चाहे हैं लेकिन नाम विश्यमान शित्र पर देखे जा सकते हैं लेकिन विखेंद हैं विख्षे स्वॉनी तोरिस्म क्विक्षित और चाहेंगे दिऐसे शिष्पधर आप कि इन चीजों को आप यह मानते हैं कि ऐसा नहीं हो पा रहा है राजनेति की इक्षा शक्तिकी कमी है या फिर कौन से और कारण देखते हैं जैसे कि परमार साब ने बताया है अभी एतिहासिक और सांस्कृतिक द्रिस्टी से हमारी दरोहर बहुत संपन्य है आर्थिक और रोज इन रोजगार की रूप में कोई परगटर्ड़्स हमारे लिए हो सकता है इसी विसाए पर कोई चर्चा की नहीं गई हैिसे सिफ दाःशनिंक ही माना गया है देखिए जब परगटर का आता है तो वह हमारे हाँ का कल्चन ले जाता है ले जाता है तो कुए चीज़ें हमारे एक आर्थिक लाव होता है साथ ही इस प्रकार के काम करने वाले लोगों का रोजिगार भी बढ़ता है यदि प्रशासन इन सब मुद्दों पर ध्यान दे तो इन चीजों को बजन देते हुए और प्रेटन को बढ़ाया जा सकता है इसके लिए प्रेटन छित्रों को डबलब क परना जरूरी है और वो विश्यस रूप से किस प्रकार के हमान लीजे वो एक एतिहासिक द्रिस्टी से महत्यकून है तो उसका उस प्रकार से प्रचार किया जाना चाहिए यदि वो सांस्कृतिक द्रिस्टी से महत्यकून है तो उसका उस प्रकार प्रचार किया जाना चाह चले खर ये बात तो हमारे साथ युवा जुड़े हुए हैं हरशित हैं जो कि बीवे कर रहे हैं भुबाल से खजराओं के निवासी हैं खजराओं में पूरा महाल चुकि एक इंटरनेशनल प्लेस है हमारे बुद्दिलखंड के पंतरगत आता है एक युवा होने के नाते ऐस से जगहों पर एक युवा क्या चाहता है परेटन की दृष्टी से माली जी आप गुवा गूमने जाते हैं अगर हम इंडिया की बात करें तो लोगों के लिए बहुत अच्छा देस्टिनेशन हैं के परबस से तो कौन सी ऐसी चीज़ें युवाओं को आकरशित करती हैं कि ठीक है हम केवल परेटों की बात कर रहे हैं तो सिर्फ विदेशी परेटों की बात नहीं हो रही है परेटे देशी भी है विदेशी भी है जितनी ज्यादा मातरा में बाहर से लोग आएंगे उतना ही उस जगह का आर्थिक विकास होगा बागी चीज़ां बढ़ेंगी आप क्या कहते है इस बार ? first of all thank you for inviting me here and I think tourism is a magnificent and significant role in Khajruvahu that play a vital and the biggest thing is the biggest thing and the biggest thing on economic growth we see in Khajruvahu it was saying by the Ministry of Tourism or State Tourism ITDC that was the average that actual tourism point of dollar two hundred million which is around to be obtained up to 2020 this is the main magnification the temples which is best for architecture and its significance famous in entire the world the most thing which I find or the more demotivated point of mind in Khajruvahu as a youth that was the tourist when arrives in Khajruvahu he can't stay much or more days he just quick and just make one sightseeing to the western group of temples and just delivered to the Waranasi, Allahabad or somewhere else the destination so what is the reason that he doesn't stay here actually we don't have much activities to do there we don't have enough resources we know that we have resources but our government may be avoiding of this the most issue which I want to tell you right now archaeological survey of India has built a beautiful beautiful museum which for the ruins statue but still which is behind the Lalit temple view everybody is aware over there but still it is waiting for the inauguration if it might be inaugurated then the tourist will the objectivity of the time would be one hour two hour or three hour more be I agree with Sir Sarvos mentioned that the Rajghar palace and about the Kalinger fort I completely agree that the most the thing is that we don't have a conveyance facility over there we don't have a conveyance facility tourists have a sort of fear the fear is that might be unconditionally unconditionally the drivers or the taxi drivers are charging so high to take the Kalinger fort and more ever I want to tell you one more thing I want to tell you here the biggest thing is that the hawkers are charging the administration of police in Khajraho is not so good which I am telling you very frankly over here this strongly strongly should be made this is not a matter of only Khajraho it should be Jata Shankar it should be anywhere else Orsha the tourism in Khajraho there might be a 49% 58% something in Orsha but the tourists delivered it to direct Khajraho so as a youth that I want to think that the archaeological survey of India Ministry of Tourism State Development Corporation should make that kind of install like such things which tourists stay more two or three day it would be very beneficial for the restaurant it would be more beneficial for the hotels it would be more beneficial to all those who are internally connected with the tourism because most of the things which is connected in tourism in Khajraho no doubt I would like to tell you which is the most important thing that is being said in Hrshit about this Hindi रोका जाएगा, वो सिर्फ एक दिन में मंदर गूम के चले जाएंगे, तो आपके आए के साथ हम बंध है, अगर वो पांच दिन रुपता है, तो आपको विदेशी पुद्रा अर्जित होगी, यही बात हम गूम फिर कर क्टर बहादूर सिंग परमार के साथ लोटेंगे, सर जैसे कि बंधेली कल्चर की बात है, बहुत मीठा म्यूजिक हमारे पास है, इतनी विवित्ता है इस पूरे कल्चर में बंधेलखन की बात करें, हमारे हाँ जैसे की चंदरनगर और इधर पर टेरा कोटा की इतनी अच्छी मूर्तिया की, एक दो बार दिल्ली से मिनिस्ट्र इतने वाला नहीं है, और अब सरकार ने भी उस दिशा में प्रयास करने बंध कर दी है, आखिर कब तक यह चलेगा, अगर यह विक्सित नहीं होता है, तो कितने मदब कितने आवश्यक्ता मांते हैं, निश्चत तोर से, सबसे बड़ी बात, जो भी हर्षित ने कहा, हमारे पास प्रसासनिक जो सोच होना चाहिए, और जिस से तेजसुता से हमें काम करना चाहिए, वो नहीं होता है, हर्षित ने को धार्ण दिया, दूसरा आपके सामने इंटर्निशनल एरपोर्ट का दे सकता है, कि इतने दिन से आप लगातार हम सब देख रहा हो जाते हैं, और ब सब्सक्राइब करना चाहिए, वो उस पहरोकारी के साथ जुम्मेदारी के साथ जतना रखना चाहिए, वो नहीं कर पा रहे हैं, यह को धाराव और देता हूं इसी के संदर में, और धुबेला, महराज चातर साल की जनभूम, उसके आसपास आपके जो परातत्त विवाग है दिल्ली का उसमें काफी काम करा है, मैं अभी विगत दो-तीन दिन कलिए, वहाँ इतना करोड़ो रुपया खर्च कर दिये, सफाई एनसस के बच्चों को करना पड़ा, वहाँ टीला हट आते तो वह कहरें, परमिसल लेरा पड़ागी, उनके क्यूरेटर हैं वहाँ रहते न सुझाओ है कि यहां के बहुत सारे हमारे घराने हैं, खास्तों से ओद्वी घराने, बहुत सारे आजकल खनेश निकाले ज़ारे हैं, उन खनेश को निकालने वाले हमारे जो इंड़ाइस्ट हैं, या ऐसे जागरूग लोगों का ग्रूप डेबलप हो, जो खजराहों से अर नहीं कान लाना चाहिए देख तो यह वात हो सकती है दूसरा आपने वता है संस्कृति के संदर में वह सारी संभावन आए हैं हो सकता है लेकिन इसमें भी कि हमारे काम करने का माददा नहीं है खजरावों में बहुत सारा आपको संग्यान में होगा कि यहाँ पर जो केंद सरक करवाया है और वहाँ पर जो लगातार हो उटल नहीं है काईप फूहर होते हैं वो उतने इस-तरन हमतल्ивать कोछ हो गया होगैए केवल प्रोफेशनल हो गये हमारे पास जो नॉन प्रोफेशनल डेवोशन से कलाकार है लोक के गाओं में उनको पहुंच नहीं है जो लोग के जो पाइं कर रहे हैं तो पता ही नही है तो यह सब चिए है दूसरा आपने है बुछ सारे जो हमारे 5-star होटल हैं वो पयोग कर रहे हैं गुंदेली ब्यांजन में एक बाद चंदेला गया तूड़े स्थानी टूरे लोग ऐसे ना रेस्टोरेंट डवलब कर रहे हैं ना चुट चुटे इस पकार से आप होटल्स डवलब कर रहे हैं जो आप क्योंकि हर आदी फाइक स्टार मने जा कि इस पकार से जागरुकताम को समाज बिलाना चाहिए जो विरोजगारी का रहनार होते हैं एक धाबा खोल लें जो ट्रेडिशनल फूट्स के वारे में यह पर बहुत सारे यसे आपने बालचंद कुमार की बात उठाई बहुत सारे एसे स्कल्प्चर और भी हैं बास का का काम करने वाले हैं स्विनगर के पास में अपके धातुओं का काम करने वाले हैं ठीकावना बहुत अच्छे और लोग हैं ति इनकी एक मार्केट डिबलप किया जाए हम उधाराण देखें जो खजराओ में सामक्री बिक रहे हैं और चाह वही दिल्ली में वही आगरा में व करना चाहिए मेरा ऐसा सोचना ने जो भी आपाएं जो से कलेंजर की बात होई या बाना में या हमीरपूर की बात करें बहुत से ऐसे चकों पर लेकिन सबसे बड़ी चीज यह है कि एक तो उन्हें सामने लाना उनको किसी आपके लिटरेशर के माध्यम से या कैसे वी प्रचारित करके लेकिन कितना अहम चाह आउब रॉल आप मांते हैं हमारे यहां की जो लिटींग सबके हैं या वहां तक पहुचने की जो इस्थान है क्या आज हम कलेंजर बहुत आसानी से 2 या चार गंडे की रास्ते मैं सकते हैं यह ऐसी बहुत सी जगह हैं मोना सहीय की बात हुई ऐसे चित्र वहां पर बाये गए हैं जो चालीस तीस से चालीस हजार वर्ष पुरानी बुफाएं हैं जहां पर आदिमानों ने चित्र बनाए हैं उकेरे हैं आखेट की चित्र हैं मनुरंजन के हैं लेकिन वहां तक पहुचना मुश्किल है कि घड़ पुवार का किला अशी है बहुत बढ़ा जी है विल्कुल आप सही कहा जाएं शेगन जी एक्टी निवक्ति क्या होता है जब कोई परेटक आता है तो वह सबसे पहले देखता है सुविधा वहाईं को पहुचने की सुविधा क्या है उसका साधन क्या है और सुरक सब्सक्राइब के बाद उसको वहां कि क्या आपने सुरक्षा मोहिया गड़ा रखी है परेटा घूम रहा है उसको किसी प्रकार का डर तो नहीं है यह चीजें भी सामेर उद्रिया से कि अभी लपके वाली बात आई है यह डर पैदा करता है जब परेटा का आता है और वो किस चोपSता हो या कोई चोप किदा क्याविस्टा हो या जो भी इस तरह की व्यस्ता हो सकती है आने जाने की वरस्ता धो आपने कही सड़क के बारे में यह बहुत इंक ज tuning talk कि स्रकार की लेका कि कि प्रिकार जैसे आपने भी मोनसिया को दार्म दिया वह यह नहीं पहुंच सकता है तो पिट्टू का उप्यों कि अग्यों कर शक्ता में परेटन को बढ़ाने के लिए ज़रूरी निए कि हम सड़क माध्यम से ही पहुचें तुम्हांने साधन भी है उसके हर्शित एक चीज आती है यह तमाम बातें निकल कर सामने आ रही है एक राजनेतिक सोच की बात है आपका दृष्टिकोंट कहां तक जाता है पहली चीज तो सोच की बात होती है कि आप उस दिशा में सोच भी रहे हैं आपको पता भी है या नहीं है दूसरी चीज है कि सडकों प्रवेदारी आप नहीं समझते कि यूथ हैं पढ़ रहे हैं आप चाहे मैनेजमेंट की पढ़ाई कर रहे हैं या दूसरे और भी पढ़ाई कर रहे हैं क्या उनका कभी दैट तो नहीं मनता कि हम जो है इस बारे में जागरुख हो हमारे यां की चीज बाहर जा रही है आर् बहुत सी जगहें हैं क्या आपको यह नहीं लगता कि एक आंदोलन सुरूप जो आगे आकर क्योंगी यूथ है बहुत बड़ी शक्ती है और बहुत बड़ी संख्या भी भारत में हैं लेकिन इसके लिए यूवा मुझे नहीं लगता कि जागरुख है Sir um my opinion Khajraho, people are not much aware as much in politics अगर अगर पर अपरितन का सवाल आता है तो उस चीजों पर वो manual work देखे जाते हैं वहाँनennial work,in the sense like ITD.C, Ministry of Tourism, you cannot fight witheur Mr. Derkarum, तो वोम भी आ कास्टिंग वोल, we make promises and a part of this before electing that person, a particular, I am not getting the name here, anybody here, he also relies to the people or the citizen of particular consistency, I will form this. But when the thing is over, the election is over, the as-is-is-is-is-temp, सभी एक तरीका के चलता है, सब जगे का हाल है, और तुरिस्ट ऑफिस जो एक सबसे बड़ी सर ने की, सबसे बड़ी चीज जो चली गई है खजड़ाहों से, और हम हातों पे हात रखके हुए बैठे हैं, और अंदोलन हुआ था, it was in 2008 something, by the, by the chairperson or like such peoples of the tourism department or local guides, और सबसे में चीज चली गई है के, today what happened generally sir, the most of the, I am telling a very personal thing here, the tourist guides which was selected by the Ministry of Tourism, IITT and Goliath, right sir, they selected from there and some guides are also selected by the state government, ITDC, they are working but they are not getting the permit to work in the Ghajruah, मैं आप दूसरी जगा जा रहा है, मैं यह कह रहा हूँ कि आकरकार यूथ को तुन चीजों के लिए आना चाहिए, वो क्यों नहीं आपा रहा है, क्या रीजन है? Sir lack of awareness, lack of awareness, the main thing which I am telling you that, lack of awareness, completely lack of awareness, कैसे आएगी बो, Sir we should start vocational training there, we should form something, the objectivity in the sense of the tourism, कौन करेगा? Sir that is done by us, nobody can welcome and nobody will force us to join us. कि किना रीपेंड होगे? सड़कों के लिए डिपेंड है, परेटनिस्तलों के विकास के लिए डिपेंड है, लेकिन कुछ तो हमारे लिए, Sir, परमार सर क्या हो सतता है, कैसे इन चीजों को लेकर हम लोग जागरुख हो, क्या चीजां ऐसी होना चाहिए, क्या बात ऐसी सामने आना चाहिए, या कैसे उनको किया जाए? जैसे हरस्त ने बताया, निस्ज़त तोर से इसके लिए जुम्मेदारी हम सब को जाएं, जाएंट रिस्पॉंसिविलिटी और इंडिवुजविलिटी उसमें डालें, इसमें तीन-चार चीजें हो सकती है, सबसे महत्मूर्तों एवेरनेस के लिए हम खास्तों से टीचिंग लाइन में हैं, कि बच्चों में ही शुरू आज से कुछ न को संसकारत हैं, पहली बात ते यह होना चाहिए, तो उनको समझ में आए कि हमको एक एटिकेट क्या है, मैनर्स क्या है, जो बाहर से आता है, तो वहां का एंबेस्डर है, कि नहीं है, वह बाहरत तो परंपरा बहुत दूसरी है, नहीं त्यास लिखने की रही नहीं, तो यह होना चाहिए, दूसरी बात जैसे हमने शरूमें कहा था कि एक ग्रुप बना है, जैसे आप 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 ट्रक पर चर्चा कर रहा है और इसी चर्चा की एह बरक्स है, चार-चे लोगों का ग्रुप ही हो, विरोध करने के लिए कहीं न कहीं क्योंकि आज बिना विरोध के कोई चीज मिलती नहीं है, जब तक बच्चा रोता नहीं, मां भी दूद नहीं पलाती, सरकार हैं तो छोड़िया, तो जब यह इसके लिए हैवेरनेस और सबसे महतपू है इस अंचल के लिए, कि यहाँ पर हमाई जो जुमिदार लोग हैं, वो इसी आधार पर राजनीत करते हैं, वो बात तो करते हैं, इंटरलेस्टर की, बढ़े हैं उसकी, लेकिन जब आती है, तो ओले हमाई पारटी को है, मुझे क्या हासल होगा, यह कई बार आपको मैं कि करना चाहूंगा, फोलें सेंसन था, रोड आपको ध्यान होगा, वो भी कैंसल हुआ, उसके पीछे भी सुना जाता है, जो चर्चाएं तरह तरह की राजनीती थी, कि वो किसके जमीन से निकल ला था, कि किसका हितनी हो रहा था, किसका हो जहां हो रहा था, जहां यह सोच हो, तो हाँ पर यूद्स को ही आगी आना पड़ेगा, कुछ न कुछ ऐसे जागरुक लोगों को आगी आना पड़ेगा, जो एक ऐसा बातापरों बनाए, जिससे परेटन बने, परेटन को के मने विश्ट्वास जगे, उनका सम्मान कर सके, इस प्रकाय की जागरुकता के लिए सामुहित जुम्यदारी आव सकता है, शिक्षा से जगत जुड़े हुए, समाज से जुड़े हुए, तमाब लोगों को आगी आ करके काम करना पड़े है, आप चुकि महारादय को प्रोफेसर है, उनके शिक्षा से जुड़े हुए है, क्या कुछ एक ऐसा महसूस करते हैं क कुछ ऐसा एक पाइट ग्रम जो की जैसे कि आधार पाइट ग्रम चलता है, उसमें एक समाहित करके कैसा टॉपिक को यहां की इतिहास भागने और हिंदी भागने दौनों ने बुंदिल खंड के इतिहास चलाया हुगा, हम एक पूरा पेपर बुंदिल खंड के लिटरेचर पीजडी हैं किसी सब्जेक्ट में उसके बारे में एसीडी आपनी छेटर के मनी बालों में तो महराजा कालेज किस्ता प्रयास करें लेकिन इसको व्रहा दस्ता अपने जारी का सकता है, इसको लिए करके टूरिज्म के संधर में पाटकरम उसी फाउंडिशन काव कोर्स में ही जब हिंदी के आनने वेरनेस के पाटकर मना जाएं तो कुछ पाट ऐसे डाले जाएं किसी ने विसी कक्षा में जो पढ़ावा देने वाले हो ना कि बुंदिल खंड उसमें मालवान चल भी हो सकता है, उसमें बगिल खंड की हो सकता है, हर पूरे रास्टी परपेक्श मे लेकर के हम बात करेंगे, तो उसमें कुछ नोच आपका हुसा है, तो ये तमाम चीज़ा निकल कर आई हैं, एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक पर जाने के बाद एक बार फिर से हम बहस में लोटेंगे, और ये चर्चा ये जरूर करेंगे, जो अभी हर्षे से चूट गई है, जितने भी, अगर उनको लिंक किया जाएं दूसरे से एक जगह पर अगर परेटन परेटक है, और उसको फिर वहीं से बाकी अन्य जगहों के बारे में, चाहे वो छोटी जगह हो या बड़ी जगहों हो, वहां के बारे में जानकारी मिले और सुविधा मिले, तो इसका कितन वड़ा फर्क पड़ सकता है, लोटते हैं शोड़े से ब्रेक के बाद, असीन और सुरक्षित आशियाने का खाब, हम बतलते हैं आपके खाबों को हकीकत में, क्योंकि अपना घर अपना ही होता है, पैप्टिक टाउन, कल के लिए एक सुरक्षित निवेश, ब्रेक बाद एक बार फिर से लोटते हैं, सिटी हॉल में और बुंदेल खड में परेटर की संभावनाओं पर हम चर्चा कर रहे थे, किस तरीके से डेवलोप किया सकता है, कौन सी ऐसी बाते हैं, जिनको अगर उनका विस्तार किया जाए, तो ज्यादा से ज्यादा संख्या में परेटक हमारे हां आ सकते हैं, मैं हर्शित से जाना चाहूँगा, हर्शित एक जैसे यूथ है, वो अगर कहीं गुमने जाना चाहता है, गुमने जा रहा है, जैसे नियूली मेरिट कपल हुए, वो जाना चाह रहे हैं, या हम अपने फ्रेंड्स के साथ भी कहीं गुमने जाना चाह रहे हैं, तो आप क्या कि वो उस जगर पर क्या ऐसी चीज़ों होने चाहिए, किस चीज़ को लाइप करते हैं, और अगर वो उनको वहां मिलता है, तो वो ज्यादा से यादा या कई बार वहां पर जाना पसंद करते हैं झाहिए, अज आगे सुए ही जाए ठाय हो कि वहां ओना, जवहां कि अचरा यूदिक भाफ प्यू प्कुरत हैं, वहां कि वहां कि वहां मिलता हैं है, तो एक यू आए भाध सित्स्टर्च यूजू आप्यू इन दोड़ा हैं वहां मिलता हैं, लोग उन आप आम आप से तो ह यूट इसम इन को तरहन को हो को जा सुन वावाज़ीव इस रवे को भी वाज्य एड से और फिट इसले पर्फॉस פट्डिक्वाज से इन अज इसले इसले बीज़ इसले पॉड़्यवाज इन प्रफॉस इन इसले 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 पाट वाजिग ए मेल इसले भी waited बिंड है यल क तो यानि ये तमाब बाते सहाम ने आती हैं कि टैक्सी चाला गया पहुचने के साधन नहीं है या फिर इनका रेट्स जो है इतने हाई होते हैं कि अगर आप बारगेनिंग करना नहीं जानते हैं तो आप की जीव करना निश्यत है और ऐसे कर्णिशन में फिर आप वहां अगर तीन दिन का रहने का सोच कर आए हैं तो हो स इन जगहों को अगर लिंक किया जाए एक जगह पर टूरिस्ट महुचता है और उसके बाद उसको अगर महां से सुविधा मिलती है और महां से जानकारी भी मिलती है क्योंकि उनके साथ जो आपके गाइड्स होते हैं वो खास-कास जगहों पर ही फोकस करते हैं वो कि ने साथ आप यहां से बनारस जाएं बनारस के बाद फिर आप इलाबाद जाएं और इलाबाद के बाद दिली की ट्रेन पकड़िये फ्लाइक पकड़िये और चले जाएं लेकिर ऐसी जगहों के बारे में भी अगर बताया जाएं फोकस किया जाएं और कुछ एक ऐसी मैं आपको अपनी बात के समर्तन के लिए अपने व्यक्ति के दो दारण देना चाहूंगा चुकि हम सभी खज्राओं के आसपासी रहने वाले चतरपुर्ची लेके रहने वाले हैं और मैंने भी अपनी जिंदगी में खज्राओं कई बार घुमा होगा बचपंग से लेके शा पर यदि आप बिना गाइड के जाते हैं तो आप सिर्फ देखते हैं समझते नहीं हैं तो किसी भी परेटन को आकर्शन बनाने के लिए जरूरी है कि आप उसको समझें कि यह क्यों है इसकी महत्तिता क्या है जैसे अभी बीच में चर्चा आई थी हमने भीमकुंड की समझनामी आया था समुद्र तट पे तब उसकी लहरें भीमकुंड में उठी ती यहां दिखाई दी गई थी और आज भी वहां का पानी समुद्र की तरह बिलकुर नीला और साफ है तो यह कुछ इस प्रकार की जानकारिया है जो दी जानी चाहिए परेटनों के बारे में कि इस प्रकार से दी जा सकती हैं हम सांस्कृति कारिक्रम कर सकते हैं बुंदिली उत्सव जैसे कारिक्रम जो होते हैं जो विभिन अभी मालीज शवरपुर में होते हैं अब किसी एक गाउं में होते हैं हम इनको विभिन इस्थानों में कर सकते हैं एक बुंदिल घंड में करे के बिमकुंड में करें एक जैसे घड़कुर्ण वे भी होता है कारिक्रम तो यह जो करिक्रम होते हैं यह अपने आप में लोगों को आकरशित करते हैं और उस पर्टिकुलर जगे के बारे में विस्तार से बताते हैं और उसके प्रती आकरशन भी पैदा करते हैं इसमें एक रोल चुकि आपने मेरा इंड्रोडक्शन में कहां कि मैं सिनेमा का जानकार हूं तो मैं जरूर इस वात को दृत करना चाहूंगा कि सिनेमा एक ऐसी विदा है जिसमें हम बहुत अच्छी चीजों को दिखाते हैं और आकरशन परदा करते हैं तो एक डॉक्यमेंटरी टाइप की चीज भी इन सब इस्थानों के वारे में बनाई जाए जो सरकारी लेवल पर भी हो सकती है सरकार का अनुदान से या विक्तिक सब्सक्राइब की उसने जाब रुकता पैदा की अब लोगों का अकरशन उसके प्रती बढ़ेगा और वो परेटन को खीचेगा इस प्रकार डॉक्यमेंटरी से सिनेमा में जो दिखाए गए इस्थान होते हैं वो फेमस हो जाते हैं और लोग वहां जाना पसंद करते हैं इ निच गोआ के दिखाए जाते हैं तो मेरे कहने का मतलuto है कि जब हम किसी भी इस्थान को एक विशेश रूप से दिखाते हैं के साब इसके एक सांस्कृतिक करती हो यह हम को सब्दें को बड़ाने में मतद़कार साहता है सराखरी सबात शुज जितनी भी बादें निकल asus के बाथ करें या फिर पृत स स्यम này के बात प्रशासन इस तर से अगर मदद नहीं मिलती है तो वो चीज वहीं पर रुख जाती है क्या मानते हैं कि जब अगर हम उनी पर आशेत अगर रहने ही हैं तो मुझे तो नहीं लगता कि फिर यह तो निरासा का भाव होगा जी एक जो भी स्वानी जी ने बात कि उसको थुड़ा पहला के समयं कई नियुक्त एप जोरतु प्रपे फिल्म की बात की इसी हमाई धमाग मैं फिल्म के साथ इस समेंझ सोचल मीडिया की इंक ने ऐसे उस्वाम लोग जुआ यहां करने को सकते हैं इसमें हम पेस्बुक ट्विटर जैसे यानिय कर साधनों को आप नगय पर सबस्क्राइब की स्रकार की निश्चे तर जुम्धारी है, सरकारे अपनी जुम्मादरी लिक निरास उहथार समय बातनी में एप बात की बंदेली उस्ताव मैं बंदेल है दो जाना है। है और प्राइय जाद इटार है। सरकारी कि वर्याकर की फट्राप्राइड सरकार है लिए सब्सक्राइब अपना उद्देश भटक जाती है इसी संदर्ब में बुंदिली उस्वा के एक संस्मान याद दिला चाहूंगा उस समय कॉंग्रेस गवर्मेंट जी 2003 या दो की बात है बहुत मुख्मंत्री थे और ने कहा कि आप हमें दे दीजिए और तमाम बुंदिली उस्वां कराएंगे मुद्दा आया बहुत सारे माइं कमेटी को लोग बोले कि ने आप दे दीजिए हमने और हमाइं कुछ लोगों ने कहा कि नहीं यदि हम आप मुंदिली उस्वां को दे देंगे तो हमने खजराहू डांस फेस्टिवल केसाओ जैन्ती समारों को मरते हुए देखा मरते हुए कि आप ना अपने मन से बंदिलखंड के कलाकारों को हमने जनकी सेटम होगी वह अ कर रहें जिस मेरा चाहेंगे जिस मंसा से काम करना चाहते हुँ मुद्ध क्या इपेंड रहें पूरता सरकार विपार आसरत होना मेरे समय मोचत नहीं है यानि कुल मिलाकर यही बास सामने आ रही है कि ठीक है सरकारी है लेकिन सरकारी भी उतना सरकारी नहीं है जब तक हम उसमें खुद इन्वाल्मन नहीं होते हैं हमें अपने परेटन शेत्रों की जानकारी है तो Facebook के माध्यम से, Social Media के माध्यम से, अपने चर्चाओं के माध्यम से हम उनको सामने लेकर आए और कैसे भी जब तक हम डारेक्ट रूप में इस तरीके से जुड़ेंगे नहीं हमारे हां का विकास उतना संभव नहीं है क्योंकि जैसा की अजादी के इतने सालों से लेकर अभी तक तो विकास उस तरीके से देखने को नहीं मिला है तो आगे भी आप बहुत ज्यादा संभवना या बहुत ज्यादा उम्मीद हैं इनसे तो नहीं कर सकते लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हमारे शेत्र का विधास हो तो उसके लिए हमें ही आगे आना पड़ेगा युवाओं को जागरूप होना पड़ेगा जो गुद्धिजीवी हैं उनको इन बातों का महत्व समझाना पड़ेगा कि आखिरकार ये जो बनाए गए हैं और पूरे देश के सामने ले जाएंगे तो निश्य तोर पर बुंदेल खंड एक बहुत बड़ा हब बन कर उपरेगा और यहां पर भी काफी संभावनाए नजर आएगे आज हमारे इस डिबेट में महराजा कोलेश से डोक्टर महादू सिंग परमार डीके सोनी जो की सेने अगर इन पर अमल होता है काम होता है तो निश्य तोर पर यहां पर आपार संभावनाए टूरिज्म की देखने को बिलेगी झालाए यहां पर रहलेँ रहलाई ठापने को ठालाए खर आप में माल आपार साथावनाशर सहर्चंग पर अजयाय सुआ होता है